The classic Scorpio जी हाँ Scorpio N आने के बाद Scorpio classic भी एक नए अवतार में दिखेगी।
किसी ने सोची ना होगी।
Welcome to the motor web अपना प्यार ज़रूर दिखाएँ और लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाएँ। तो Scorpio N आने के बाद ये गाड़ी लोगों को पसंद तो आई, पर थोड़े देर से, क्योंकि Scorpio N में वो वाली अग्रेसिव लुक नहीं है जिसके लिए Scorpio मशहूर है। और कंपनी वाले कहते रहे कि हम क्लासिक Scorpio को भी मैन्युफैक्चर करेंगे Scorpio N के साथ साथ but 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 Janata Janardan की दिलचस्पी Scorpio N को लेकर ज़्यादा दिखाई देने लगी जब Scorpio N ने 3.5 लीटर इंजन वाली फॉर्च्यूनर को पीछे छोड़ दिया, वो भी सिर्फ़ 2.2 लीटर के इंजन के साथ में। डायरेक्टली बोलूँ तो Scorpio N ने महँगी महँगी गाड़ियों की मार्केट गिरा दी। ये गाड़ी कम प्राइस में महँगी एसयूवीज के मुकाबले ऊँची, चौड़ी और बेहतरीन निकली। बस कमी रही तो सिर्फ़ लुक्स में। तो कंपनी वालों ने सोचा कि Bolero एन, Scorpio N इस एन वाले पार्ट को अलग रखते हैं और क्लासिक्स मॉडल पे ध्यान देते हैं। और फिर कंपनी ने काम चालू करा क्लासिक्स। फिर एक बार Scorpio classic मार्केट में रोला जमाने के लिए आने वाली है और भी ज़्यादा अग्रेसिव लुक्स के साथ, जिसमें कि आपको सेल्फ ड्राइविंग फीचर भी देखने को मिल सकता है, जैसा कि जैसा कि X U V seven double O में देखने के लिए मिला। तो कहीं ना कहीं ये गाड़ी अभी तक एक कॉन्सेप्ट है, बट हमें 2023 के मिड या लास्ट में इस गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन देखने के लिए मिल सकती है। और जैसा कि Mahindra वालों ने ग्यारह न्यू गाड़ियों का लॉन्च कंफर्म करा है, तो उसमें से एक ये गाड़ी भी आपको देखने के लिए मिलेगी। Scorpio classic में हर एक चीज नया देखने को मिलने वाला है, जैसे कि front bumper, doze inspire headlamps. हालांकि डोज इंस्पायर हेडलैम्प्स पुरानी वाली क्लासिक में भी देखने के लिए मिली, और इसका ग्रिल भी न्यू लुक में आने वाला है, जैसा कि X U V seven double O में देख चुके ही हैं हम सब। तो इस वीडियो में इतना ही मिलेगा, हम कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि क्या आप एक्साइटेड हैं न्यू क्लासिक Scorpio के लिए।